एलो एवरिवन इस कोशन में दिया है कि एक फूटुबॉलर जो एक फूटुबॉल को कहीं करता है विद वैलोसिटी 20 मीटर पर सेकंड कोशन में दे रखा है 20 मीटर पर सेकंड और एंगल कितना बनाता है वो 45 डिग्री का तो यहां पर मैं वही आपको ग्राफिक लिए दिख पुछा रखा है इस कोशन में तो यह बोल रहा है कि find the time taken by the ball to strike on the ground मतलब कि यहां से जाएगा और पाराबोला equation बनाएगा मतलब कि यह equation ऐसा बनाएगा ठीक है पात और फिर यह ground पर जाएगा मतलब कि यह ground से start हुआ और ground पर आ जाएगा तो यह नमर में पूछा हुआ है त बहुत important equation है तीनों ठीक है अब यहां पर हम तीनों मेंसे एकー question निकालेंगे accordingly निकालेंगे कि हमें चाहिए क्या हमें find क्या करना ए और हमें given क्या है तो हमारे पास तीन equation और हर यह question के gigan है हम 에 तो ते चाहिए टाइम तो टाइम किसिक्विशन में है तो हमें या तो ये के लागाना पड़ेगा या तो ये लिक्विशन 175cimento और में ये लिक्विशन लगर जीर हना पाड़ेगा लेकिन हमें डिक रखा है हम संदे को दें कि रखा है रैक National यह नीचे की और लग रहा है यही हमें दोनों पता यानि कि हमें एसिलरेशन का वैल्यू पता है और हमें इनिश्यल वैलोसिटी पता है और हमें कुछ नहीं पता है हमें फाइनल वैलोसिटी नहीं पता है तो हम यानि कि यू वी तो हमें पता नहीं है तो हम कौन से क्वेशन सबसे पहली बात तो यह हम अगर प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ते हैं यह टूडी मोशन है ठीक है एक सेक्सिस में अलग हम लगा सकते हैं तीनों के क्वेस्चन को तो हम क्या करते हैं कि y-axis में यह लगाने खुशिस करते हैं ठीक है y-axis में कैसे लगाएंगे एस y is equal to u y into t plus half into a y into t का square क्यों लगाएं y-axis में क्योंकि हमें y-axis में velocity पता है इसका हम लोग 2 component कर सकते हैं यह जो अगर 20 meter पर second इसका 2 component कर सकते हैं x component कर सकते हैं और एक बच्चो y component कर सकते हैं ठीक है x component इसका क्या होजेगा 10 root 2 meter per second 10 root 2 meter per second 20 का cost of 45 लेंगे इधर x-axis में और 20 का sin of 45 लेंगे और इधर भी होजेगा 10 root 2 meter per second ठीक है clear बात है तो हमें यहाँ पे u y का value पता है u y कितना है बच्चो 10 root 2 meter per second दिया हुआ है और हमें क्या क्या पता है sy value पता है sy का displacement in y-axis है displacement क्या हो जाएगा यहाँ पे 0 से शुरुआत किया यानि कि 0 origin से start हुआ और origin पे आ गया मतलब कि अगर हम y-axis में displacement देखें कितना है 0 ठीक है तो y-axis का displacement 0 a y का value कितना है बच्चो जी acceleration due to gravity और हमें क्या find करना है यहाँ पे t का value find करना है तो हम equation यहाँ पे use करते है यह बाला 0 is equal to 10 root 2 into t minus half into हम g का value लेते है 10 क्योंकि यहाँ पे बोला हुआ है calculation को easy करने के लिए लेने के लिए बोला हुआ है तो into 10 into t का square है अगर क्या calculate करते है तो t का value कितना है बच्चो 2 root 2 आयाता है which is equal to 2.8 second ठीक है यही हमारा correct answer है बहुत ही simple सा था या तो हम इसको direct formula से भी कर सकते थे ठीक है आप याद रखो कि direct formula क्या होता है time of flight total time of flight होता है T capital T से denote करते है इसका value होता है 2u shine theta upon g होता है clear बात है तो T is equal to कितना हो जागा 2u कितना है 20 sin theta कितना होगा 1 upon root 2 ठीक है sin of 45 1 upon root 2 divided by 10 तो यह time of flight कितना आजता है directly एगर formula से हम करें तो 4 upon root 2 is equal to 2 upon 2 into root 2 is equal to 2.8 second तो directly formula से मैं कर सकता था लेकिन हमें समझना है कि questions को करना कैसे है questions को कैसे आखिर कौन सा formula या है use करना है questions में क्या concept use हुआ हमें वो समझना है इसलिए हम दोनों तरिका से करेंगे तो यह तो हो गया formula या हम कह सकते है ठीक है तो हम यहाँ पर directly बहुत important formula t is equal to 2u sin theta upon जी याद रखेंगे या तो हम ऐसे भी कर सकते हैं clear बात है तो हम अब दूसरे questions के और B नमर पे चलते हैं B नमर में क्या पुछा हुए बच्चो कि find the maximum height it reaches यह कितना maximum height reach करेगा ठीक है तो इसका हम concept समझते हैं कि maximum height पे होगा क्या सबसे पहले तो यह हमें समझना होगा maximum height कहां होगा बच्चो यहाँ पे होगा यहाँ पे क्या होगा इसके पास एगर यह ball क्या है football है football के पास दो velocity एक x-axis में velocity एक y-axis में velocity है x-axis में कोई भी acceleration नहीं है इसलिए x-axis में क्या होगा कोई इसका velocity चेंज नहीं होगा clear बात है तो इसका velocity क्या हो जाएगा यहाँ पर भी 10 root 2 meter per second होगा ठीक है कोई इसमें velocity चेंज नहीं होगा x-axis में पर y-axis में क्या होगा धीरे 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 वेलोसिटी चेंज होगा clear बात है क्यूं क्यूंकि y-axis y अगर हम एक्सिस का बात करें तो उसमें acceleration due to gravity नीचे की direction में acceleration लग रहा है clear बात है तो वाई वैलोसिटी यू वाई का value चेंज होगा हमेशा तो अगर हम highest point का बात करें तो highest point पे श्रीफ और सिर्फ एक ही इसका x component रहेगा y component चीरू हो जाएगा ठीक है यह थ्यान देने वाला बात है यह highest point पे यू वाई कंपोनेंट कितना हो जाएगा वी वाई कंपोनेंट का सकते है फाइनल वैलोसिटी कंपोनेंट जीरू हो जाएगा clear बात है अगर हम यहां पे देखे तो हमें क्या निकालना है यहां पे निकालना है है ये वहां फारमुला यी उट कर सकते हमें घिवंकाल के दिया हुआ हम इंशल वेलोसिटी पता है युपाइल WAY पता है यू वाई पता है तो vy component कितना हो जाएगा, maximum height पे 0 हो जाएगा, जो कि मैं भी discuss किया, 10 under root, 10 root 2, ठीक है, इसका square हो जाएगा, minus 2 into ay, 10 कहा गया हमेरे लेने के लिए, ठीक है, into h, clear बात है, तो यहां से कर हम calculate करेंगे, तो यह हो जाएगा, 100 into, 10 into 10, 100 into 2 कितना हो गया, 200 divided by, यह इधर आ जाएगा, 20 is equal to height h, तो height h कितना आ जाएगा, बच्चो, h is equal to, हमें आ गया, 10 meter, इसका भी यहां से हम लोग direct formula निकाल सकते हैं, कैसे, अब यहां पे था, vy maximum height जाने पे कितना हो सता है, 0, तो 0 is equal to, u y square, plus 2 ay into h, तो maximum height कितना हो जाएगा, बच्चो, 2 u y square, यह ay, अगर negative direction में है, तो negative लिग सक हो जाएगा, 2 g into h, और h is equal to, h is equal to, h is equal to, आ जाता है, u y का square upon 2g, u y कितना है, u y है, u का sin of theta, यानि कि component, y component है, y component क्या था, user का sin of theta upon 2g, clear है यहां तक, और h is equal to, कितना है, u sin of theta, अच्छाई, इसका square हो जाएगा, तो हम यह directly formula याद रखेंगे, यानि कि maximum height एटन के, कितना हो जाएगा, u sin of theta का whole square upon 2g, clear है यहां तक, तो u का value, 20 into 1 upon root 2 का whole square, divided by 2 into 10, तो यहां से maximum height कितना निकल जाएगा, बच्छो, directly हम निकाल सकते हैं, यहां पर, 10 root 2 का square कितना हो गया, 200 divided by 20, which is equal to 10 meter, दू लाइन में बस निकल जाता है, हमारा answer, clear बात है, तो अब आते हैं हम यहां question पर, c number में यहां पर क्या पूछा हुआ है, कि how far, how far away from the kick does hit the ground, यानि कि horizontal range पूछा हुआ है, कि यहां से जो है, यहां से कितना दूर जाके गिरा है, यह horizontal range है, इसको हम कैसे निकालेंगे, सबसे पहले यहां पर देखेंगे, कि sx is equal to क्या होता है, u x into t plus half into x into t square, ठीक है, अ अब यहां पर अगर देखें, तो x क्या value कितना है, यानि कि acceleration in x direction 0 है, तो यह पूरा का पूरा term क्या हो जागा 0, और sx is equal to क्या बोल सकते है, u x into t बोल सकते है, यह हो जाएगा horizontal range, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यानि कि range equal to horizontal range, r से denote करते हैं, यह u x, u x क्या है, u का cos of theta into time period, time period कितना यहां यहां, t equal to निकाल चुके थे, t equal to क्या है, 2u sin theta upon g, या फिर हम यह time use कर लेंगे, ठीक है, यानि तो यहां पर 2u sin theta upon g, तो इसको अगर multiply कर दे, 2u sin theta upon g, तो हमारा formula drive हो जाता है, horizontal range के लिए, कितना हो जाता है, r is equal to, कितना हो जागा, 2u square sin theta into cos theta upon g आजाएगा, यहां पर जो है, 2 sin theta into cos theta को क्या बोल सकते हैं, इसको बोल सकते है, cos of 2 theta, ठीक है, sorry, sin of 2 theta, तो r is equal to, क्या हो गया, u square sin of 2 theta upon g, हो गया, clear बाता है, तो यह हम directly, यहां पर range का formula, यहां पर हम लोग, यूज कर सकते हैं, तो range is equal to, कितना हो जागा, u square, यानि कि 20 का, square into sin 2 theta, sin 2 theta का बेच्चो value केतना है, यानि कि sin of 90 degree, theta 45 था, sin of 90 degree upon 10, ठीक है, तो यहां पर range का value केतना आ जाता है, यहां से 20 का, square, 400, sin 90 degree, 1 upon 10, यानि कि 40 meter, या फिर हम directly यहां से निकाल सकते हैं, sx is equal to क्या होता है, क्या है, u x into t, तो u x कितना था बच्चो, u x था 10 root 2, clear बात है, यही है, u x 10 root 2, तो 10 root 2 into, कितना होजेगा, 2.8 second, 10 root 2, 10 into root 2 into 2.8 second, ठीक है, जो कि हम यह नमर में find किये थे, तो इसको, अगर इसको हम calculate करते हैं, तो हमारे पास आता है, 39.6 meter, इसको हम एप्रोक्स 40 meter बोल सकते हैं, ठीक है, तो यह हम सारा यहां पर तीन formula यूज किये हैं, बस एक range equal to, range equal to u square sin 2 theta upon g, यूज कर सकते हैं, height equal to u sin theta square upon 2g, और time period equal to 2 u sin theta upon g, यह directly यूज कर सकते हैं, यह directly यूज करेंगे, तो हमारा 2 मिनिट में answer आजएगा, हमें concept पता है, तो हम यह लगा सकते हैं, clear बात है,